हेलो दोस्तों, कैसे हैं? तो दोस्तों, आज मैं आपको Falcon in the Winter Soldier का सीजन फोर का फुल स्टोरी एक्सप्लेन करने वाला हूं। तो वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। इस एपिसोड के शुरुआत में ही हमें दिखाया जाता है वकांडा का सीन, जहां पे वकांडा के लोग winter soldier का इलाज करते हैं और वह उसे ठीक कर देते हैं, यानी कि अब उसे कोई कंट्रोल नहीं कर सकता। उसके बाद हमें प्रेजेंट का सीन दिखाया जाता है, जहां पे वकांडा के लोग बकी का पीछा करते करते उसके पास पहुंच जाते हैं। और वकांडा के लोग बकी के पास इसलिए आते हैं क्योंकि बकी ने जेमो को जेल से छुड़ाया था और वकांडा के लोग जीमो को मारना चाहते हैं क्योंकि उसने उनके राजा को बम से उड़ा दिया था और वह बकी को आठ घंटे का टाइम देती है। उसके बाद वह जीमो को मार डालेगी। उसके बाद बकी, सैम और जीमो को यह पता चलता है जो सुपर सोल्जर है जिसका नाम है कार्ली, उसका फ्यूनरल होने वाला है और वे सभी फ्यूनरल कहाँ होने वाला है इस बात का पता लगाने के लिए वे जाते हैं, लेकिन वहाँ उन सबको उन सब के बारे में कोई नहीं बताता है। तब जीमो एक चॉकलेट देके एक बच्ची से सच उगलवा लेता है कि उसका फ्यूनरल कहाँ होने वाला है। उसके बाद हमें फर्स्ट टाइम सुपर सीरम दिखाया जाता है, जहाँ पे कार्ली उस सुपर सीरम को निकालती है और वह उन सुपर सीरम से और भी सुपर सोल्जर बनाना चाहती है। उसके बाद सैम, जीमो और बाकी कार्ली के फ्यूनरल पे जाते हैं, लेकिन तभी न्यू कैप्टन अमेरिका और उसका दोस्त वहां पे आ जाते हैं और उन्हें रोक लेते हैं और बोलते हैं सैम का ये मानना है कि कार्ली रास्ते से भटक गई है और उसे समझाया जा सकता है, लेकिन न्यू कैप्टन अमेरिका वो चाहता है कि उसने बहुत लोगों को मर्डर किया है, यानी बहुत लोगों को जान से मारा है, इसलिए उसे गिरफ्तार करके जेल भेजा जाए। और इन सब में बहस छिड़ जाती है, लेकिन सैम बोलता है कि मैं उसे समझा सकता हूँ, मुझे दस मिनट का टाइम चाहिए। तब सैम कार्ली को समझाने के लिए फ्यूनरल पे चला जाता है और उसे वह समझाता है, यानी कि वो मानने ही वाली रहती है। तभी न्यू कैप्टन अमेरिका वहां पे आ जाता है और कार्ली वहां से भाग जाती है, लेकिन जीमो जो है वो कार्ली को एक गोली मार देता है और वहीं पे सारा सुपर सीरम गिर जाता है। और जीमो को जब वह सुपर सीरम हाथ लगता है तो वह सारा सुपर सीरम को तोड़ देता है, बस एक को छोड़ के। लेकिन जैसे ही वह आखिरी वाला सुपर सीरम भी तोड़ने वाला रहता है, तब न्यू कैप्टन अमेरिका आता है और उसे सिल से मार के बेहोश कर देता है और वह new Captain America super serum को चुपके से वह छिपा लेता है। उसके बाद न्यू कैप्टन अमेरिका सैम और बकी के पास आते हैं और वह जीमो को हिरासत में लेने के लिए बोलते हैं, यानी वह जीमो को हिरासत में लेना चाहता है। लेकिन सैम और बकी इस बात से एग्री नहीं होते। तब उन सब में थोड़ा सा बहस छिड़ जाता है और इसी बीच वकांडा के लोग वहां पे आ जाते हैं। तब नया कैप्टन अमेरिका का उन लोगों को हरकत पसंद नहीं आता है और फिर वहीं पे उन सब में बहुत जबरदस्त लड़ाई छिड़ जाती है।
और वकांडा के लोग न्यू कैप्टन अमेरिका और उसके दोस्त की बहुत बुरी तरीके से पिटाई कर देता है। और यही बात न्यू कैप्टन अमेरिका को बहुत बुरा लग जाता है कि वे सभी तो सुपर सोल्जर भी नहीं थे, लेकिन फिर भी वो लोग बहुत बुरी तरीके से हार गए। इस बात का न्यू कैप्टन अमेरिका को बहुत ज़्यादा हर्ट पहुंचता है। उसके बाद कार्ली जो है सैम की बहन को फोन करके धमकाती है कि तुम्हारे भाई को मारूं या फिर छोड़ दो। तब कार्ली बोलती है कि तुम्हारे भाई पे एक बार भरोसा कर सकती हूँ। तब सैम की बहन बोलती है कि वह न्यू कैप्टन अमेरिका के साथ नहीं है। तब कार्ली बोलती है कि मैं तुम्हारे भाई पे एक बार भरोसा कर सकती हूँ, इसलिए वह उससे मिलना चाहती है और वह उसे एक पता भी भेजती है। लेकिन सैम को वहाँ अकेला जाना रहता है, लेकिन बकी भी उसके साथ चला जाता है। तभी न्यू कैप्टन अमेरिका और उसके दोस्त को कार्ली के बाकी साथियों के बारे में पता चलता है और वह उसे ढूंढने के लिए वहां पे चले जाते हैं। और इसी बीच सैम, कार्ली और बकी का बहुत जबरदस्त लड़ाई हो जाता है और सैम और बकी न्यू कैप्टन अमेरिका के पास पहुंचना चाहते हैं, लेकिन कार्ली उसे रोकना चाहती है और बकी और सैम न्यू कैप्टन अमेरिका के पास पहुंच जाते हैं, जहां पे सैम देखता है कि न्यू कैप्टन अमेरिका जो है वो सुपर सोल्जर यानी कार्ली के दोस्त को बहुत बुरी तरीके से मारता है। तब वह समझ जाता है कि जो न्यू कैप्टन अमेरिका है वह सुपर सीरम ले चुका है। उसके बाद जो सुपर सोल्जर है जो कार्ली के दोस्त है वह न्यू कैप्टन अमेरिका के दोस्त जो है उसको वह उठा के ले जाते हैं। तब सैम और न्यू कैप्टन अमेरिका उन सभी को ढूंढने के लिए चल पड़ते हैं। इसी बीच कार्ली के जो सुपर सोल्जर हैं वे सैम और न्यू कैप्टन अमेरिका पे हमला कर देते हैं। और इसी बीच वहां बकी भी आ जाता है और वे सभी सुपर सोल्जर और इन सभी में बहुत ही जबरदस्त लड़ाई छिड़ जाती है। लेकिन जैसे ही इन सभी में फाइट चल रहा होता है तभी कार्ली कैप्टन अमेरिका के दोस्त को एक जोरदार पंच मारती है और वह वहीं पे मर जाता है। और न्यू कैप्टन अमेरिका को इससे बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आता है और वे सभी वहां से भाग ही रहे होते हैं कि न्यू कैप्टन अमेरिका बिल्डिंग से नीचे गाड़ी में छलांग मार देता है और उन सभी में से एक सुपर सोल्जर को वह पकड़ लेता है और वहीं उसे वह जान से मार देता है, यानी शील्ड से मार मार के उसका मर्डर कर देता है। और यहीं पे यह सीजन खत्म हो जाता है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा नीचे मुझे कमेंट बॉक्स पे जरूर कमेंट करें और आपको आगे कौन सा वीडियो देखना है यानी किस टॉपिक पे वीडियो देखना है ये भी मुझे कमेंट जरूर कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, नहीं तो डिसलाइक करें। मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।